Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आप सबका दीनी भाई affukhan, उत्तर प्रदेश, इलाहाबाद से। तो सामाइन, एक हमारे साथी हैं, उन्होंने एक वीडियो हमको भेजा है और उन्होंने कहा है कि उनके पास एक barelvi ने भेजा है और वो ये चाहते हैं कि जो ये अताई ilmeghaib का जो अकीदा है उसके ऊपर कोई ये बरेलवियों के झोला छाप अल्लामा है, इनका नाम है पीर Peer Saqib Shami, इस टाइप से इनका नाम है। तो इनका एक वीडियो है, ये एक एक बिदती barelvi ने हमारे जो दोस्त उनको भेजा है और कहा है कि हिम्मत हो तो इस वीडियो का जवाब दो। तो मैंने इनका वीडियो को सुना और काफ़ी सारे इसमें झूठ हैं इनके वीडियो में। आइए एक एक करके जो उनके झूठ हैं उनको आवाम के सामने लाते हैं और आप खुद फैसला कीजिएगा कि जो ये लोग हैं, ये लोग कहाँ का सर कहीं की टांग जोड़ के अपना बातिल अकीदा साबित करने की ये नाकाम कोशिश करते हैं और आवाम को बेवकूफ़ बनाते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। ये है अल्लामा पीर साकिब बिदती बरेलवियों के अल्लामा।
ये नजरिया हम इस hadees को इसलिए नहीं मानते क्योंकि इसमें हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ilmeghaib साबित होता है। अब चूंकि फ़कत अल्लाह ही ilmeghaib जानता है, अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता, तो हम इस hadees का इनकार करते हैं। इसको एक बुनियाद बनाया। अब ये एक आलिम है, बहुत बड़ा मुहक्किक है, उसने इस पर एक पूरी किताब लिखी है और उसने कहा कि यह hadees सही नहीं है। क्यों? क्योंकि इस बात पर दलालत करती है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ilmeghaib जानते हैं। अब चूंकि उसके नजरिए के मुताबिक हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने ilmeghaib अता नहीं फरमाया, तो वो कहता है हम इस hadees को तस्लीम नहीं कर सकते, अलैहि बिल्लाह।
हाँ, तो आपने देखा ये इतना बड़ा झूठ इसने बोला है कि कोई आलिम है, उन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ilmeghaib की जो आई हुई हैं हदीसें उसका मानने से इनकार कर दिया। तो भैया इस दुनिया में एक भी सही hadees मौजूद ही नहीं है जिससे ये साबित होता हो कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने अताई ilmeghaib की ताकत दे दी थी। अगर ऐसी कोई hadees होगी तो मानेंगे ना, जब ऐसी कोई hadees है ही नहीं तो कहाँ से मान लेंगे। आइए आगे सुनते हैं इनका झूठ।
अगर ऐसी बात है तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, यानी हुजूर को कैसे पता कि मेरी उम्मत में कितनी तकसीम होगी, कितनी डिवीजन होगी, मेरी उम्मत तिहत्तर फिरकों में तकसीम होगी? उनका यह नजरिया है।
हाँ, तो ये कह रहे हैं कि अगर ऐसी बात है कि अल्लाह के नबी को अताई ilmeghaib नहीं है तो अल्लाह के नबी को कैसे पता चला कि मेरी उम्मत में जो जो फ़िरके हैं कितने होंगे, तकसीम कितनी होगी। तो असल में ये लोग बेचारे hadees से पैदल हैं, hadees hadees तो पढ़ते हैं नहीं। इनको पता होना चाहिए कि जामे तिरमिज़ी की hadees है और उस hadees का नंबर है दो हज़ार छः सौ इकतालीस। उसमें आता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत के तिहत्तर फ़िरके होंगे, बहत्तर जाएंगे आग में और एक होगा कामयाबी वाला। तो सहाबा ने पूछा वो कौन होगा कामयाबी वाला? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो वो लोग कामयाब होंगे जो माआना अलैहि व अस्हाबी अल-यौम, यानी कि आज के दिन जिस तरीके पे जिस दिन पे मैं और मेरे सहाबा हैं वो लोग कामयाब होंगे। मैं पहले, नबी पहले, बाद में सहाबा, यानी कि नबी और सहाबा का जो मनहज है वो है आसमानी दीन, यानी कि कुरान hadees, यानी कि ahlehadees. तो ahlehadees अल्हम्दुलिल्लाह हक जमात है, वो है फ़िरक़ाए नाजिया। आइए आगे सुनाएं।
उनसे पूछना चाहता हूँ, अगर इसी को आप बुनियाद बना लेंगे, अगर इसी को आप बुनियाद बना लेंगे तो फिर क़यामत की जितनी अलामतें हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान की हैं उन तमाम का इनकार करोगे?
हाँ देखिए, जो ये झोला छाप जो ये मतलब बैठी रहती है, ये खाली ये पचास पचास रुपये दे के इनको इनवाइट किया जाता है कि बस तुम आओ और बस पूरी बात होने भी मत दो और आधी बात में बस सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह और नारेबाजी चालू कर दो। <laughs> अरे भैया, जो हमारा जो अकीदा है पहले उसके बारे में जान तो लो कि हमारा अकीदा क्या है। हम ये मानते हैं कि ilmeghaib एक ताकत है, पावर है, जो सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू तआला को है, जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बता दिया सूरह नमल आयत नंबर पैंसठ में कि ज़मीनों और आसमानों का जो गैब का इल्म है वो अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता। तो हमारा ये अकीदा है अल्हम्दुलिल्लाह जो अल्लाह ताला ने हमको दिया है वो ये दिया है कि ilmeghaib ज़मीनों आसमान का वो सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू तआला को है, और अल्लाह जिसको चाहता है अपने नबियों में से बाज़ को चुनता है, पसंद करता है और उनको गैब की इत्तला दे देता है, खबर दे देता है। अताई ilmeghaib की जो ताकत है वो नहीं देता कि अल्लाह के नबी जब चाहे अपने पावर का इस्तेमाल करके पता कर लें कि क्या होने वाला है। ठीक है, तो हमारा अकीदा तो है ही है कि मेरा नबी अपने दिल से कुछ नहीं कहता, वो वही कहता है जो अल्लाह की तरफ से अल्लाह के नबी के ऊपर वही की जाती है। अब देखिएगा जो हमारा अकीदा है वो ये खुद अभी बयान करेगा और इसकी जो आवाम है वो समझ भी नहीं पाएगी और वो सुभान अल्लाह और नारेबाजी करती रहेगी और अपने अकीदे पे ये एक भी दलील ये नहीं देगा। आइए स्टार्ट करते हैं।
तुम्हारे उलमा ने कितनी बड़ी बड़ी किताबें लिखी हैं क़यामत की अलामत पर, क्या तुम उन तमाम अलामत क़यामत का इनकार करोगे? और फिर तुम्हारा ये कहना कि हम इसको बुनियाद बनाकर इस hadees का इनकार करेंगे, क्योंकि तुम्हारे नजरिए के मुताबिक तुम कहते हो फ़कत अल्लाह ही ilmeghaib जानता है, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ilmeghaib नहीं जानते।
नहीं, कोई इनकार नहीं करेंगे hadees का, बिल्कुल अल्लाह जानता है,
क्या तुमने quran नहीं पढ़ा?
बिल्कुल नहीं जानते।
क्या तुमने सूरह जिन नहीं पढ़ी? अल्लाह इरशाद फरमाता है आलिमुल गैबी फला युज़हिरु अला गैबी अहद इल्ला मन इर्तदा मिन रसूल।
हम्म, सूरज हम्म,
आलिमुल गैब, गैब का जानने वाला हर एक को गैब का इल्म नहीं देता, मगर अपने रसूलों में से जिससे राजी हो जाए उसे गैब का इल्म दे देता है। मैं पूछना चाहता हूँ, क्या अल्लाह अपने महबूब से राजी है या नहीं राजी? क्या अल्लाह अपने महबूब से खुश है या नहीं खुश? मैं आपसे पूछ रहा हूँ, आप मुझे बताएं। मैं तो ये कहूंगा अल्लाह अपने महबूब से राजी हो ना हो ये तो बात की बात है, वो तो अपने महबूब की रजा चाहता है। वो कहता है कद नरा तक़ल्लुबा वजहिका फिस समाई फलनुवल्लियन्नका किबलतन तरदाहा महबूब हमने तेरी रजा की खातिर, तेरी खुशी की खातिर किबला ही बदल दिया है। वो तो महबूब की रजा चाहता है, खुदा की रजा चाहते हैं तो आलम खुदा चाहता है रज़ाए मोहम्मद। अगर खुदा रज़ाए मोहम्मद चाहता है,
हाँ, तो देखा आपने इनकी जो झोला छाप जो आवाम है, ऐसे तो बड़ा गौर से सुनती है quran का तर्जुमा क्या है, हैं? लेकिन जब इनके ही जो अल्लामा बने हुए हैं झोला छाप, जब वो तर्जुमे में माज़ अल्लाह वो चार सौ बीसी कर देंगे तो इनकी आवाम कभी नहीं पकड़ पाती। इन्होंने सूरह जिन की आयत नंबर छब्बीस और सत्ताईस पेश की, उसमें इन्होंने कहा कि अल्लाह जिसको चाहता है उसको ilmeghaib दे देता है। <laughs> अल्लाह अकबर, कितना बड़ा झूठ है भाई। भाई ना तो अल्लाह ताला ilmeghaib देता है ना कुछ, बल्कि जो गैब की जो छुपी हुई चीज़ें होती हैं उसकी जो इत्तला होती है, खबर होती है, वो दे देता है। ilmeghaib की ताकत वो अलग है और गैब की जो इत्तला है, खबर है, वो अलग है। तो ये तो पक्का झूठा है। आइए आगे सुनते हैं।
अल्लाह रज़ाए मुस्तफ़ा चाहता है, अल्लाह हुजूर की रज़ाएं चाहता है, अल्लाह हुजूर की खुशी चाहता है। और अगर खुशी चाहता है, अल्लाह फरमाता है जिन रसूलों से अल्लाह राजी हो जाता है उन्हें ilmeghaib दे देता है। सूरा आले इमरान में फरमाया मा कान अल्लाहु लियुतलिअकुम अलल गैबी वलाकिन अल्लाह यजतबी मिन रुसुलिही मन यशा। अल्लाह हर एक को गैब की इत्तला नहीं देता, हर एक को
हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह, नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, अल्हम्दुलिल्लाह। देखो इसके जुमले पे गौर करो, अभी इसकी चोरी आपके सामने आ रही है। इसने क्या कहा चोर ने? ये ये जो बिदती चोर है, लोगों का जो ईमान चोरी कर रहा है, इसने अभी क्या कहा कि अल्लाह ताला quran में फरमाता है सूरह आल इमरान में कि अल्लाह जिसको चाहता है उसको ilmeghaib अता कर देता है। क्या कहा? ilmeghaib अता कर देता है। और जब इसने मेरे भाई दलील दी तो क्या कहा? इसने खुद कहा कि गैब की इत्तला दे देता है। आइए स्टार्ट करते हैं फिर से, आप लोग खुद ही सुन लो भाई, ये लीजिए,
की रजा चाहता है, खुदा की रजा चाहते हैं तो आलम खुदा चाहता है रज़ाए मोहम्मद।
अब गौर से सुनिएगा सब लोग, अब गौर से सुनिए।
अगर खुदा रज़ाए मोहम्मद चाहता है, अल्लाह रज़ाए मुस्तफ़ा चाहता है, अल्लाह हुजूर की रज़ाएं चाहता है, अल्लाह हुजूर की खुशी चाहता है। और अगर खुशी चाहता है, अल्लाह फरमाता है जिन रसूलों से अल्लाह राजी हो जाता है उन्हें ilmeghaib दे देता है। सूरा आले इमरान में फरमाया मा कान अल्लाहु लियुतलिअकुम अलल गैबी वलाकिन अल्लाह यजतबी मिन रुसुलिही मन यशा। अल्लाह हर एक को गैब की इत्तला नहीं देता, हर एक को गैब के इल्म से आगाह।
नहीं करता, मगर अपने
हाँ, अल्लाह ताला हर एक को गैब की इत्तला नहीं देता। अब आखिर मजबूरी में इसने आयत का जो सही तर्जुमा था वो पढ़ा ना। <laughs> अल्हम्दुलिल्लाह, ये देखिए ये कितनी बारीकियां से ये लोग चोरी करते हैं। ये कोई आम आदमी इनकी चोरियां नहीं पकड़ सकता। ये लफ्ज़ों की जो इनकी जो होती है ना ये जादूगरी और बाजीगरी, ये लफ्ज़ों से खेलते हैं। गैब की इत्तला को इन्होंने ilmeghaib बता दिया। अल्लाह अकबर, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आइए फिर से सुनिए क्या कह रहे हैं। ilmeghaib अता कर देता है और बाद में जब आयत का जो तर्जुमा है उसको करते हैं तो कहते हैं कि अताई ilmeghaib की दलील वो क्या देते हैं, वो देते हैं गैब की इत्तला दे देता है अल्लाह। आइए फिर से सुनिए से।
है। अल्लाह फरमाता है जिन रसूलों से अल्लाह राजी हो जाता है उन्हें ilmeghaib दे देता है। सूरा आले इमरान में
हाँ, अब सुना आपने, इसने खुद कहा है बीच पब्लिक में कि अल्लाह जिससे राज़ी होता है उसको ilmeghaib दे देता है। और अब ये पढ़ने जा रहा है सूरह आल इमरान। आइए स्टार्ट करें।
फरमाया मा कान अल्लाहु लियुतलिअकुम अलल गैबी वलाकिन अल्लाह यजतबी मिन रुसुलिही मन यशा। अल्लाह हर एक को गैब की इत्तला नहीं देता, हर एक को गैब।
अल्लाह हर एक को गैब की इत्तला नहीं देता। नारे तकबीर, अल्लाह अकबर, अल्हम्दुलिल्लाह। जो हक होता है वो वही होता है जो सर चढ़ के बोले। हमारा अकीदा अहले सुन्नत ahlehadees का अकीदा चोरी करके खुद मेरे भाई अपनी आवाम में ये लोगों को बोल रहा है। यही चीज़ हम सैकड़ों सालों से कह रहे हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला जिसको चाहता है उसको गैब की इत्तला दे देता है। नबियों में से नबी को चुनता है। और जो बात जो बातें होती हैं कि हाँ भाई वो क्या होगा, क़यामत की क्या क्या अलामतें हैं, निशानियाँ हैं, और जो जन्नत है जन्नत कैसी है, जहन्नम कैसी है, ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे, दज्जाल को मारेंगे, ठीक है, और जो छुपी हुई बातें जो अल्लाह ताला चाहता है कि उम्मत उसको जान ले, उन छुपी हुई बातों की गैब की इत्तला खबर अल्लाह अपने पसंदीदा नबी को दे देता है ताकि वो उम्मत तक उसको पहुंचा दे। इसको ilmeghaib कहना, अताई ilmeghaib कहना, और ये ज़ाती ilmeghaib अल्लाह को है, अताई ilmeghaib अल्लाह के नबी को है, ये खेल करके उम्मत को बदनाम करना, उम्मत को बेवकूफ़ बनाना और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जानते बूझते झूठ बोलना कितनी गलत बात है। और ये ऐसे लोगों के ऐसे लोगों के ताल्लुक से तो जो हमारी उम्मत की माँ है, माँ आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, आपने 1440 साल पहले फरमा दिया था कि जो शख्स ये कहता है कि अल्लाह के नबी कल क्या होगा उसको जानते हैं, वो झूठा है, मक्कार है, कज़्ज़ाब है। तो ये सब तो झोला झाप एक नंबर के झूठे हैं। खुद पहले मुंह से बोलते हैं कि अल्लाह ताला ने अल्लाह के नबी को ilmeghaib दे दिया, मतलब इनका दावा ये है कि ilmeghaib दे दिया और दलील क्या देते हैं, गैब की इत्तला दे दी। <laughs> तो अब आप लोग समझ जाइए खुद ही, अब इसके आगे मैं क्या बोलूं। हालांकि अगर इनके एक एक जुमले पे, एक एक जुमले पे अगर मैं आ जाऊं बात करने ना, तो बेचारे ये लोग चुल्लू भर पानी में डूब, एकदम डूब के मर जाएंगे। भाई सीधी सी बात है, ज़ाती ilmeghaib, अताई ilmeghaib, ये सब खेल है, तमाशा है, धोखा है, कुछ नहीं है। ilmeghaib एक ताकत है, पावर है, जो सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू तआला को है। अल्लाह के सिवा ज़मीन और आसमान में कोई भी गैब को नहीं जानता। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाता है सूरह जिन की आयत नंबर 26-27 में कि अल्लाह जिसको चाहता है अपने नबियों में से उनको चुनता है और उनको गैब की इत्तला दे देता है, खबर दे देता है, ताकि जो छुपी हुई बात है वो उम्मत तक पहुंच जाए। लेकिन अताई ilmeghaib की ताकत दे देना कि अल्लाह के नबी जब चाहें उस ताकत का इस्तेमाल कर लें और सब कुछ जान जाएं कि कल क्या होने वाला है, परसों क्या होगा, वो फला आदमी क्या करने वाला है, वो, वो जो मतलब धमक आदमी वो क्या करने वाला है, और पूरा ता क़यामत तक का ilmeghaib अता कर दें, तो ऐसा कुछ नहीं है। ये सब मेरे भाई झूठ है। इल्म के मैदान में जब बात होगी ना तब बेटा हालत टाइट हो जाएगी। तो सामाइन इनके धोखे में आप ना आइएगा। ये लोग दावा करते हैं आम का और ये लोग जब दलील देते हैं तो अंगूर की देते हैं, ठीक है। तो कहीं कसर कहीं की टांग जोड़ के ये खाली झूठ बोलते हैं बस। जो ये जो फालतू का जो अल्लामा गिरी ये स्टेज पे बैठ के झाड़ रहा है और माज़ अल्लाह लोगों को बेवकूफ़ बना रहा है, बातिल अकीदा उनका और मजबूत करना चाह रहा है और शैतानी काम कर रहा है। आइए इसका रद्द करते हैं। देखिए quran में कितनी ये तावीलात करता है, आइए देखते हैं।
इमरान में फरमाया, मा कान अल्लाहु लियुतलिअकुम अलल गैबी वलाकिन अल्लाह यजतबी मिन रुसुलिही मन यशा। अल्लाह हर एक को गैब की इत्तला नहीं देता, हर एक को गैब के इल्म से आगाह नहीं करता, मगर
हाँ तो सुनिए आप लोग गौर से सारे barelvi कि देख लो तुम्हारे भाई जो ये पापा जी हैं, ये जो तुम्हारे जो अब्बू जान हैं, ये खुद कह रहे हैं कि अल्लाह ताला हर एक को गैब है उसकी जो इत्तला है वो नहीं देता। तो अब देखो, अब कल को कोई क्या कहे कि हमारे पीर बाबा भी, उनको भी थोड़ा बहुत ilmeghaib था। बहुत सारे लोग कहते हैं कि अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह भी वज़ू के पानी से जो गुनाह थे उसको देख लेते थे कौन सा गुनाह साफ़ हो रहा है, तो उनको भी कश्फ का ilmeghaib था। कश्फ के ज़रिए वो जो गैब की बातें थी उसको जान लेते थे। ये खुद कह रहा है कि अल्लाह ताला किसी आम लोगों को गैब भाई वो नहीं देता है। आगे सुनिए, इसे सुनते हैं ये क्या कह रहे थे।
रब का तुझ पर करम अजीम हुआ। फजल अजीम क्या है? करम अजीम क्या है? वअल्लमका मा लम तकुन तालम, मा लम तकुन तालम, मा लम तकुन तालम। इस माँ के उमूम में कितनी वसअत है। ये माँ उमूम का फायदा देता है।
ये आम मखसूसुल बात नहीं है, ये वो आम नहीं है जिसके उमूम की तखसीस की गई हो। ये आम है, ये उमूमियत पर कायम है, ये आम ही रहेगा। इसकी तखसीस के लिए दलील पेश करना ये तुम्हारा काम है। ये ऐसा आम है कि अल्लाह फरमाए वअल्लमका मा लम तकुन तालम, महबूब हर वो चीज़ जो तुम नहीं जानते थे अल्लाह ने तुम्हें उसका इल्म दे दिया। यानी अल्लाह ने महबूब को हर शय का इल्म दिया। कितना इल्म दिया? आदम अलैहिस्सलाम का।
हाँ तो भाई देखिए, ये कह रहे हैं कि तुम लोग जाके इसका सबूत लाओ, तुम लोग काम पे लगो। चलो हमको काम पे लगा रहे हैं तो हमने सोचा इनको हम काम पे लगा दें। जो ये आयत को ये हलक फाड़ फाड़ के पढ़ रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह उस आयत पे हमारा पूरा ईमान है, अकीदा है। लेकिन जो ये आयत है ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाजिल हुई, तो हमें देखना पड़ेगा कि नबी ने हमारे इस आयत को कैसे समझा और सहाबा को कैसे कैसे समझाया। आया है कि ए नबी, जो कुछ आप नहीं जानते थे वो सब हमने आपको सिखा दिया। तो गोया इससे जो बाती लोग हैं वो ये कयास करते हैं, अकीदा बनाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कुछ नहीं जानते थे सब कुछ अल्लाह ताला ने ilmeghaib अता कर दिया, गोया अताई ilmeghaib हो गया। <laughs> मतलब भाई कहीं कसर कहीं की टांग जोड़ के इनको बस अपना बातिल अकीदा साबित करना है तो मतलब करना है। वाह रे वाह मेरे भाई, मतलब ना कोई कायदा ना कोई उसूल, बस जो मुंह में आए बस बका बक बका बक उसको बस उगलते रहो, उल्टियाँ करते रहो। तो उल्टी करने से नहीं होता है दादा। देखो सीधी बात ये, अब मैं आपकी जो मेरे पे दलील है, अभी तक आप हमको काम पे लगा रहे थे, अब हम आपको काम पे लगा रहे हैं। आपका ये दावा है कि अल्लाह ताला ने जो कुछ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं जानते थे सब सिखा दिया, सब बता दिया, गोया अताई ilmeghaib दे दिया। तो चलिए मैं आपसे पूछ रहा हूँ, क्या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चाइना आती थी, उर्दू आती थी, Hindi आती थी, बंगला आती थी, English आती थी, मराठी आती थी, फ़ारसी आती थी? अब बताइए आप। चलिए भाई, आपका ये अभी आप ही ने कहा ना, माँ का जो माना होता है, माँ का माना ये उमूम का है, उमूम हर चीज़ अल्लाह ताला ने अल्लाह के नबी को सिखा दिया, बता दिया, अता ilmeghaib दे दिया, सबका इल्म दे दिया। तो English का इल्म क्यों नहीं दिया, चाइनीज़ का इल्म क्यों नहीं दिया, बंगला का इल्म क्यों नहीं दिया? और जो भोजपुरी है, मराठी है, बंगाली है, बहुत सारी भाषाएं हैं, लेकिन सारे लोग जानते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Arbi थे, आपको Arbi आती थी बोलना। लेकिन अब आपका ये बातिल भाई ये कयास है ना कि अल्लाह के नबी को सब कुछ आता था। माँ, माँ का कायदा उमूम है, तो उमूम है तो गोया आपके अब आपके जिम्मे ये है कि आप साबित करें कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाइनीज़ भी बोलना जानते थे, English भी बोलना जानते थे, और Hindi भी बोलना जानते थे, उर्दू भी बोलना जानते थे, Sanskrit भी जानते थे, जितनी भाषाएं सब जानते थे, सबका इल्म अल्लाह के नबी को था। अगर आपने आपको आपकी जो मौत है उससे पंद्रह मिनट पहले तक का टाइम दे रहा हूँ, जब भी आपको मौत आए अपनी मौत आने के पंद्रह मिनट पहले पहले तक अगर आप ये साबित कर देंगे कि अल्लाह के नबी को सब कुछ पता था, पूरा ilmeghaib बता कर दिया था अल्लाह ने, और जो कुछ अल्लाह के नबी नहीं जानते थे वो सब अल्लाह ताला ने सिखा दिया और अता कर दिया, तो हम इंशाअल्लाह तौबा करने के लिए तैयार हैं। बस आपसे जो मैंने सवाल किया उसका जवाब आप अपनी मौत से पंद्रह मिनट पहले पहले तक आपके पास जब टाइम हो आप इंशाअल्लाह उसको दे दें, तो मैं इंशाअल्लाह तौबा करने के लिए तैयार हूँ। और अकेले नहीं, सौ लोगों को साथ में लेके आपके पास आऊँगा और आपके हाथों पे बैत मैं लूँगा और अपने जो अकीदा है उससे तौबा करके आपके बातिल अकीदे को मानने के लिए तैयार हूँ। लेकिन सबूत दीजिए, दलील दीजिए। अरे ये जो आयत है, तमाम मुहद्दिसीन ने, तमाम सलफ़ ने, तमाम सहाबा ने इससे माना लिया कि शरीयत के बारे में अल्लाह के नबी जो कुछ भी नहीं जानते थे वो सब अल्लाह ताला ने अल्लाह के नबी को सिखा दिया। तो शरीयत का जो इल्म है वो अल्लाह के नबी को सारा कंप्लीट है, मुकम्मल है, लेकिन सारा ilmeghaib है। कहाँ की आयत कहाँ जोड़ देते हो भैया? चलो अब साबित करो, अब देखते हैं तुम कैसे साबित करते हो कि अल्लाह के नबी चाइनीज़ बोलते थे, English भी आती थी, उर्दू का भी इल्म था, Sanskrit का भी इल्म था। चलो अब हम देखते हैं ज़रा तुम्हारी जो आयत है जो तुमने बातिल कयास किया है, अब इस बातिल जो ये, ये तुम्हारा कयास है उसको साबित कर दो, हम इंशाअल्लाह तौबा करने के लिए तैयार हैं। तो सामाइन, इन जैसे जाहिलों के धोखे में ना आए। ilmeghaib एक पावर है, ताकत है जो सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू तआला को है। अल्लाह जिसको चाहता है उसको गैब की जो इत्तला होती है, खबर होती है, वो दे देता है, और ilmeghaib की जो ताकत है वो किसी को नहीं देता। इस ज़मीनों और आसमान का जो गैब का इल्म है वो सिर्फ अल्लाह के पास है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।